हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आप पढ़ने वाले हैं क्लास फाइव की गणित की कार्य पुस्तिका। इसका चैप्टर पढ़ने वाले हैं आज फिफ्टीन, यानी यूनिट चल रही है आपकी ज्यामिति। ज्यामिति में दूसरा चैप्टर, पहला था आपका कोण और दूसरा है त्रिभुज और तीसरा होगा वृत्त। ठीक है, तो आज पढ़ने वाले हैं ज्यामिति में हम त्रिभुज। नाम से ही पता चल रहा होगा आपको, त्र माने तीन, भुज मीन्स भुजाएं। एक ऐसी आकृति जिसके अंदर तीन भुजाएं होंगी, यानी तीन सरल रेखाएं आपस में मिल रही होंगी तो वो त्रिभुज बना रही होंगी। ठीक है, तो अच्छे सीखेंगे इसमें त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, किस त्रिभुज का क्या नाम होता है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल क्या होता है, ये सब चीज़ें इसमें हम सीखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट इसमें एक रिक्त स्थानों में दी गई आकृतियों की संख्या लिखें तथा वैसी भी आकृतियों की संख्या को गिनकर लिखें जिनकी पहचान आप कर ही नहीं सकते, यानी जिनका कोई नाम नहीं है। अब जैसे ये आकृति एक है, ये अब इसको क्या कहेंगे, ये बीच में खुली है तो इसको त्रिभुज नहीं कहेंगे, ना वृत्त कहेंगे, ना आयत कहेंगे, ना वर्ग कहेंगे, कुछ नहीं कहेंगे, इसे ओपन आकृति कहेंगे, खुली आकृति। अब जैसे ये भी एक है, ये भी खुली आकृति है। इसी प्रकार से देखो ये ये भी एक खुली आकृति, एक ये भी खुली आकृति है, तो इनकी भी संख्या आपको बतानी है। अब त्रिभुजों की संख्या आप इसमें लिखिएगा तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, त्रिभुजों की संख्या हो गई छः। अब आयतों की संख्या लिखिएगा, आयत एक, दो और तीन और एक चार, चार इसमें आयत हो गए। अब वर्गों की संख्या लिखिएगा तो वर्ग है एक, दो, तीन और चार, चार वर्ग हैं। अब वृत्तों की संख्या लिखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच वृत्त हैं। वैसी आकृतियों की संख्या जिसे जिसकी पहचान आप नहीं कर सकते उसके लिए देखिएगा एक, दो, तीन और एक ये चार। ठीक, एक आध कम ज़्यादा हो गई हो तो आप स्वयं देख के लिखें। तो ये था इसका फर्स्ट क्वेश्चन। देखते हैं सेकंड। सेकंड हमसे कहा गया दी गई आकृतियों को किस रेखा से बनी है, उनके नाम लिखने हैं, सरल रेखा से या वक्र रेखा। सरल रेखा से मतलब इस प्रकार से ये सरल रेखा कही जाती, वक्र रेखा से मतलब वो कहीं टेढ़ी हो रही हो, घूम रही हो, वो वक्र रेखा कही जाती है। तो ये देखिएगा सरल रेखा है, सरल रेखा है, वक्र रेखा है, सरल रेखा, वक्र रेखा, वक्र रेखा, वक्र रेखा, सरल रेखा, वक्र रेखा, सरल रेखा, बस इतना आपको लिखना है। तो जो सीधी सीधी लाइनें हैं वो आपको सरल लिख दीजिएगा, सरल रेखा। ठीक है, वैसे आप इनको समझ सकते हैं। अब यहाँ पर आपको लिखना है कि नीचे दी गई आकृतियों की सीधी रेखा से बनी आकृतियां, वक्र रेखा से बनी आकृतियां तथा दोनों से बनी आकृतियों के रूप में वर्गीकृत किया गया। अब जैसे कुछ ऐसा होगा जो सीधी रेखा से ही बनी हुई है और वक्र रेखा से भी, जैसे ये है, ये देखो सीधी रेखा और यहाँ कोने जो इनके बने हुए ये वक्र रेखा से बने हुए, ये सीधी रेखा ही है, ठीक। और ये आपकी इसमें वक्र रेखा तो नजर नहीं आ रही, क्योंकि ये वक्र रेखा क्यों नहीं होगी, क्योंकि हम इस प्रकार से ऐसे ऐसे अगर हम करते हैं किसी चीज़ को तो इसमें सब वक्र सरल रेखाएं ही हैं, कोई वक्र रेखा नहीं है। यहाँ भी कोई वक्र रेखा नहीं है, ये सब वक्र रेखाएं हैं। यहाँ पर देखो इसमें ये दो सरल रेखाएं हैं और ये वक्र रेखाएं हैं, इसमें सभी वक्र रेखाएं हैं। तो करना क्या है, वर्गीकृत किया गया। अब सरल रेखा से बनी आकृतियों के नाम लिखने हैं, ठीक। तो आप इसमें नाम नहीं लिख पाएंगे, इनकी संख्या लिख दें, सरल रेखा से बनी कितनी संख्या है। नाम से मतलब आप बताइए अब इसका नाम क्या लिखेंगे हम, इसका नाम क्या लिखेंगे, ये तो तीर दिखाई दे रहा है, इसका नाम क्या लिखेंगे, ठीक है। फिर इसका नाम क्या लिखें, ये कैसी आकृति, इसका नाम क्या लिखेंगे, ठीक। तो ये तो चतुर्भुज दिखाई दे रहा है, ठीक, ये चतुर्भुज तो है लेकिन ये चोंच सी निकली, अब इसका क्या नाम लिखेंगे, ये संगत वृत्त हो जाएगा। ये एक तरीके से ड्रॉप है, बूंद, ठीक। ये दो संगत अर्धवृत्त हैं, ये एरो है, ये फ्लैग कह सकते हैं झंडा, ये हम कह सकते हैं हार्ट दिल, या पान का पत्ता या पीपल का पत्ता कह सकते हैं। अब आप बताइएगा इस आकृति का नाम क्या लिखोगे, हैं? इसके कांच का टुकड़ा कह सकते हैं, किसी चीज़ का टूटा हुआ टुकड़ा है। तो इस प्रकार से आपको जिनमें से जैसे वक्र रेखा से बनी आकृतियों के नाम लिखने हैं तो आप लिखेंगे इसमें से एक संग अर्ध, दो संगत अर्धवृत्त, पानी की बूंद, संगत वृत्त, और ये एक पाइप का एक तरफ का सिरा सिरा है, ये इसमें लिखेंगे। दोनों रेखाओं से बनी आकृतियां कितनी है, जैसे एक ये है, एक ये है, एक ये है, ये ये। तो इस प्रकार से आप इनकी संख्या लिख दें इसमें, ठीक है। अब देखिएगा त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। जब त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर होती है, एक ऐसा त्रिभुज जिनकी दो भुजाओं की लंबाई एक समान हो तो वह समद्विबाहु त्रिभुज कहा जाता है, ठीक। isosceles triangle इसे इंग्लिश में कहते हैं। जब त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होती हैं तो वह समबाहु त्रिभुज कहा जाता है या equilateral triangle इंग्लिश में कहते हैं। जब त्रिभुज की तीनों भुजाएं असमान हो यानी तीनों भुजाएं अलग अलग लंबाई की होती है तो उसे विषम बाहु त्रिभुज कहते हैं और इसकी इंग्लिश होती है scalene triangle. अब देखिए इसी संबंधित यहाँ पर आपसे आकृति बनवाई जाएगी। जैसे यहाँ पर है समद्विबाहु त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज बनाना है जिसकी दो भुजाएं बराबर हों। जैसे तो किसी भी लंबाई का हम इसका एक बेस खींच लेंगे, किसी भी लंबाई का बेस खींच लें, ठीक है। मान लीजिए ये हमने बेस खींच दिया। अब हमने इधर से एक माप लेते हैं तीन सेंटीमीटर। वैसे खींचना आसान नहीं है आपके लिए, साढ़े तीन अगर हमने इधर ली है तो साढ़े तीन ही हमारी इधर भी होनी चाहिए, ठीक है। इधर देखो साढ़े तीन पे नहीं आ रही है, ठीक। तो इधर हम थोड़ा कम करें, या आप हम ऐसे ऐसे ही बता दे रहे हैं आपको खींच करके, जैसे हमने एक ये बना दिया, ठीक, और ये हमने मिला दिया है। उतना एक्यूरेट माप के अगर बनाएंगे तो फिर वो उसके लिए आपको वो करनी पड़ेगी इसकी रचना। ए बी सी कोई त्रिभुज, इसमें हमने मान लिया ये दो भुजाएं बराबर लंबाई की हैं, ठीक। ये हमने बता दिया आपको ए बी और ए सी, यानी जो लेंथ ए बी की है वही लेंथ ए सी की है। तो देखो दो भुजाएं बराबर होंगी, बी सी कोई तीसरी लेंथ की हो सकती है। तो एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। इसी प्रकार से समबाहु त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज बनाना है जिसकी तीनों भुजाएं ही बराबर हों। तो हमने इस प्रकार से एक त्रिभुज बना दिया है जिसकी तीनों भुजाएं आपको एक समान लंबाई की माननी पड़ेंगी। एक त्रिभुज हमारे पास ए बी और सी है, जो माप इस भुजा की है वही माप इस भुजा की और वही माप इस भुजा की, अर्थात जो लेंथ ए बी की है वही बी सी की है और वही सी ए भुजा की है। तीनों भुजाएं एक ही लेंथ की हैं जिस त्रिभुज में, वह त्रिभुज समबाहु त्रिभुज कहलाता है। देखो भुजाओं के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं और कोणों के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो देखिएगा ये तो हो गया समद्विबाहु त्रिभुज, विषम समबाहु त्रिभुज, तीनों भुजाएं बराबर। अब एक ऐसा त्रिभुज जिसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, जैसे ही है, इसमें एक भी भुजा आपस में बराबर नहीं होगी, सभी भुजाएं अलग अलग माप की होंगी इस त्रिभुज की। जैसे हमने ये मिला दिया और एक ये भुजा ले ली और एक भुजा की माप हमारी ये है। अब आप देखिएगा ये इनके नाम डाल देंगे, वर्टेक्स के नाम डाल देते हैं, मान लो ए है, ये बी है, ये सी। अब आप देखने में भी ये लग रहा है कि इस भुजा की माप देखो कुछ और है, इसकी कुछ और है और इसकी कुछ और है। तो A B not equal to B C not equal to C, आपस में कोई भुजा बराबर लंबाई की नहीं है। जैसे मान लो हम अंदाज से लिखना चाहते हमने ये लिख दिया पाँच सेंटीमीटर, ये लिख दिया मान लीजिएगा दस सेंटीमीटर और ये लिख दिया आठ सेंटीमीटर। देखो तीनों भुजाएं अलग अलग माप की हो गई, तो ये सम विषम बाहु त्रिभुज कहलाता है, इंग्लिश में इसको scalene triangle कहते हैं। तो एक तरीके से आपने यहाँ पर ये सीख पाया होगा कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज और समद्विबाहु त्रिभुज। और अब चलिएगा कोण सीखते हैं। यहाँ पर एक त्रिभुज आपको बना के दिखाया गया और कोणों की माप लिखी और यहाँ पर एक नोट लिखा हुआ, किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों अंतः कोणों का योगफल 180 अंश होता। अंतः कोणों का मतलब होता है अंदर, जैसे हमने एक त्रिभुज ये बनाया, इसके ये अंदर वाले जो कोण होते हैं इनका योगफल 180 अंश होता है। और किसी त्रिभुज के बाहरी कोणों का योगफल भी आपको पता होना चाहिए। बाहरी कोणों से मतलब जैसे एक त्रिभुज हमने ये बनाया है, इसका एक बाहरी कोण ये हो जाएगा, एक ये और एक ये, एक ये बाहरी कोण, एक ये बाहरी कोण, एक ये बाहरी कोण। अंदर के तीनों कोणों का योगफल अगर 180 अंश है तो बाहरी बाहर के तीनों कोणों का योगफल 360 अंश होगा।
तो यहाँ पर देखो तीनों कोणों को उन्होंने जोड़ करके लिखा है तो 180 अंश। ये स्टैंडर्ड है, ये कम ज़्यादा नहीं होता। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल हमेशा 180 डिग्री ही रहेगा, ना एक डिग्री ज़्यादा होगा ना एक डिग्री कम होगा। अब आपके पास एक ये त्रिभुज है, इसके तीनों कोणों को हमें नाप के लिखना है। अब आप इसमें ये सीखेंगे कोण को नापेंगे कैसे। ठीक, पिछले क्लास जो था उसमें हमने आपको नहीं बता पाया, इसमें देखिएगा। तो इसको चांदा कहते हैं या डी कहते हैं, इसकी सहायता से हम कोणों को नापते हैं। पहले इसके बारे में जान लेते हैं। ये देखिएगा, ये मेन पॉइंट होता है, यहाँ पर कोण के वर्टेक्स को लिखते हैं और कोण को दो तरीके से माप सकते हैं। एक तो इधर से भी कोण की माप ले सकते हैं, तो देखिएगा जीरो टेन ट्वेंटी इस प्रकार से जा रहा है और ये 180 तक। और आप चाहो तो इधर से मापोगे तो ऊपर फिर लिखा हुआ जीरो टेन ट्वेंटी लौटते हुए आएंगे तो यहाँ भी लिखा है 180। दोनों तरफ से कोण को मापा जा सकता है। दोनों तरफ से मतलब अगर हमने इधर रख दिया ये वर्टेक्स, देखो हमने ये लिख दिया और ये लाइन के ऊपर लाइन हम जब रखेंगे इसकी ये ये तो ये कोण हमको 60 डिग्री का दिखाई दे रहा है। देखो ये 60 पे जा रही लाइन, ये 60, ये 120 को नहीं देंगे, 120 को तब देंगे जब इधर से माप कर रहे होते तो। तो देखो ये 60 है, तो ये कोण आ आ गया हमारा 60। अब कोण नापेंगे हम, आ नहीं ये बा था, बा 60 था, आ तो ऊपर वाला, अब सा नापेंगे हम। अब सा को, सा को देखिए इधर से माप लीजिएगा, ठीक है। तो ऊपर वाले देखें, जब हमने इधर से माप रहे हैं तो ये zero ten twenty thirty dot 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 sixty भी आ रहा है, ये भी 60 का ही है, ठीक, सा 60। अब देखो दो कोण 60 के हो गए तो तीसरा कोण भी 60 का ही होगा, क्योंकि 120 हमारे पास है और तीनों कोणों का योगफल तो 180 अंश ही होता है, तो तीसरा अपने आप ही 60 का हो जाएगा। अगर आप नापेंगे तो 60 का ही निकलेगा। तो इस प्रकार से हम कोणों को नाप सकते हैं। एक और बताते हैं आपको हम, चलो इसकी मेजरमेंट लेते हैं। ये कंप्लीटली देखो 90 डिग्री का आ कोण हमारा ये है हमारा बा, बा कोण आ गया 90 डिग्री का, ठीक। अब एक 90 का आ गया तो दो ऐसे कोण निकलेंगे जिनका सम 90 होगा जाकर के। अब आप इसको ले लिए, दो ही कोण नाप लो, तीसरा अपने आप निकाल लेंगे हम लोग। इस कोण की माप जा रही 30, सा की 30 जा रही माप, ठीक। अब हमारे पास 120 जमा में है, 180 करने के लिए कितना होना चाहिए, 60 ही तो होना चाहिए। एक 90 हो गया तो दो बचे हुए का सम भी 90 ही होगा, तीनों का सम 180 डिग्री, ठीक। अब इसी प्रकार से एक ये बचा हुआ, इसको आप स्वयं इसी प्रकार से डी की सहायता से कोण माप करके यहाँ लिखेंगे और यहाँ इक्वल टू 180 डिग्री ही आना चाहिए। अब आप यहाँ पे देखिएगा एक त्रिभुज बना हुआ जिसके दो कोण दिए गए तो तीसरा कोण बताना, मौखिक बताएं, कोई लिखा पड़ी नहीं। जैसे 60 60 120 हमारे पास है तो होना चाहिए था 180 है हमारे पास 120, तो कितना और चाहिए, 180 में से 120 कम करेंगे तो 60, ये कोण 60 अंश का होना चाहिए। तो इन्होंने देखो ये निकाला पूरा लिख करके।
अब आप यहाँ पे आ जाइएगा, देखिएगा एक त्रिभुज है जिसका एक कोण 40 है और एक 30 है, तो 40 और 30 मिलके हमारे पास कितने हो गए, 70 हो गए। तो 70 को हम क्या करेंगे, बा कोण बताने के लिए 180 में से कोण बा जो होगा जाकर 180 में से जो दो कोण हमारे पास जमा में हैं उनका सम कितना हो रहा है, जोड़ कितना हो रहा है, 70 हो रहा है। तो 70 इसमें से कम कर दो, केवल 110, 110। तीनों कोणों का जोड़ करिएगा 180 अंश आना चाहिए, ज़्यादा लिखने की लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसी प्रकार से 60 और 30 90 हमारे पास जमा में है, तो तीसरा कोण 90 ही होना चाहिए क्योंकि हमें 180 अंश चाहिए। तो कोण बा बताने के लिए हम क्या करेंगे, 180 से जो जमा में है हमारे पास 90 वो घटा देंगे तो तीसरा कोण निकल आएगा 90 डिग्री। आप डिग्री और लगाइएगा, या 90 लिखना है। इसी प्रकार से यहाँ पर हमारे पास जमा में एक 90 एक 35 है, तो अगर हम 180 से ना कम करके तो हम क्या करें, इसको 90 करने के लिए हमें कितना और देना पड़ेगा, इसे 90 करने के लिए हमको 55 देना पड़ेगा। तो 55 और 35 आपके 90 हो जाएंगे। तो कोण आ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, चाहे 180 से हम क्या करें, इन दोनों कोणों का योगफल घटा दीजिएगा, यानी 90 और 35 जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे जाके 125। ठीक है, अब 180 से जब 125 कम करेंगे तो हमारे पास बचेगा जाकर के 55, यानी वो कोण 55 डिग्री होना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे कोणों के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। ठीक, जैसे भुजाओं के आधार पर जिसकी दोनों दो भुजाएं बराबर वो समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, जिसकी तीनों भुजाएं समबाहु त्रिभुज, जिसकी कोई भुजा आपस में बराबर नहीं थी वो था विषमबाहु त्रिभुज। अब ऐसे कोण, ऐसा त्रिभुज जिसके तीनों कोण 90 अंश से कम हो तो वो न्यून कोण त्रिभुज कहलाएगा। ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक कोण 90 अंश का ही हो तो वह समकोण त्रिभुज कहलाएगा, और ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक कोण 90 अंश से अधिक हो तो वह अधिक कोण त्रिभुज कहलाएगा। तो कोणों के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, न्यून कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज। अब यहाँ पे देखिएगा इस त्रिभुज में एक कोण 90 का तो ये समकोणीय त्रिभुज हो गया। इसमें देखो तीनों ही कोणों का जो वैल्यू है वो 90 से कम है, तो ये हो गया हमारा न्यून कोणीय त्रिभुज। न्यून कोणीय त्रिभुज लिखो चाहे त्रिभुज का साइन बना दो। अब यहाँ पे देखिए तीनों कोण बराबर है तो इसको न्यून कोणीय यानी 90 से तो कम है तीनों, तो न्यून कोणीय त्रिभुज ही लिखिएगा इसको, न्यून कोणीय त्रिभुज। और यहाँ पे देखिएगा इसमें एक कोण 90 अंश से अधिक, कोई एक ही 90 से अधिक हो पाएगा, दो नहीं हो पाते हैं। तो एक 90 से अधिक है तो ये हो जाएगा अधिक कोणीय त्रिभुज, अधिक कोणीय त्रिभुज। अब यहाँ पर देखो तीनों कोण हमें नाप के लिखने हैं, तो हमने कोण आ, कोण बा, कोण सा सभी लिखे, एक 90 का तो नब समकोणीय त्रिभुज हो गया। इस प्रकार से इसके तीनों कोण ही हमें मेजरमेंट इनकी करनी है। तो देखिएगा आ की पहले देखो बा कितने का निकलता, दो निकाल लेंगे, तीसरा अपने आप आ जाएगा।
बाकी वैल्यू आ गई साठ। अब आज सा निकाल लेंगे हम, शा की वैल्यू भी आ गई साठ, तो निश्चित रूप से ये भी साठ ही होगा क्योंकि एक सौ अस्सी चाहिए सम। तो यहाँ लिखते हैं न्यून कोणीय त्रिभुज, न्यून कोणीय त्रिभुज। इसी प्रकार से आप इनके कोण नाप नाप के लिखेंगे और फिर ये देखेंगे, इसमें दिख रहा है ये अधिक कोणीय त्रिभुज होगा, लेकिन आपको कोण नाप करके यहाँ लिखने भी हैं। अब देखिए त्रिभुज के बारे में कुछ और बातें हैं वो हमें अब सीखनी है। त्रिभुज की एक विशेषता ये भी होती है, त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योगफल हमेशा तीसरी से बड़ा हो तभी त्रिभुज बन सकता है, अन्यथा स्थिति में त्रिभुज बनाया नहीं जा सकता है। अब आप देखिएगा इनमें किन्हीं दो भुजाओं का आप जोड़ करें, जैसे पाँच और चार नौ, सात से अधिक है, चार और सात ग्यारह, पाँच से अधिक है, सात पाँच बारह, चार से अधिक। किन्हीं दो भुजाओं का जोड़ जब तीसरी भुजा से अधिक होगा तभी त्रिभुज को बनाया जा सकता है। अब इसी प्रकार से आपको इसमें वेरीफाई करना कि यह त्रिभुज सही है कि गलत। किन्हीं दो भुजाओं का योगफल तीसरी से अधिक है कि नहीं, जैसे सात और तीन दस, छः से ज़्यादा, तीन और छः नौ, सात से ज़्यादा, सात और छः तेरह, तीन से ज़्यादा है। ठीक, तो आप इसमें जोड़ जोड़ के लिख सकते हैं। जोड़ जो है किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का जोड़ तीसरी भुजा से अधिक होता है, उसी प्रकार से किन्हीं दो भुजाओं का अंतर तीसरी से कम होगा। अब अंतर देखिएगा, जैसे हमने चार में से तीन कम किए तो एक बचा जो कि चार से कम है। ठीक है, चार में से तीन कम किए, एक बचा चार से कम है, चार में से चार माइनस किए जीरो बचा जीरो तीन से कम। तो किन्हीं दो भुजाओं का अंतर तीसरे से कम होगा और किन्हीं दो भुजाओं का जोड़ तीसरे से अधिक होगा। ये दो बातें आपको पता होनी चाहिए। अब इसमें भी आप ऐसे क्लैरिफाई कर लेंगे, किन्हीं दो भुजाओं का अंतर तीसरे से बड़ा देखेगा, सात में से छह जाएगा एक बचेगा जो कि तीन से बड़ा, तीन से कम है, सात में से तीन जाएंगे चार बचेंगे जो कि छः से कम है, छः में से तीन जाएंगे तीन बचेंगे जो कि सात से कम है। तो अंतर तीसरी भुजा से कम होना चाहिए और जोड़ तीसरी भुजा से अधिक होना चाहिए। और लास्ट क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर एक आपको चित्र गिवन है, इसमें आकृति में कितने त्रिभुज हैं। पहला सवाल हमसे पूछा गया है कि इस आकृति में त्रिभुज कितने। देखिएगा एक तो ये बन रहा एक, एक ये बन रहा दो, एक ये बन रहा तीन और एक ये बन रहा चार और एक ये पूरा का पूरा बन रहा पाँच। आकृति में बने त्रिभुज के अंतःकोणों को चांदे की सहायता से नाप कर लिखना है। आ सा रा, आ शा और रा, इनको नाप के यहाँ लिखना है। तो एक तो दिया ही गया हमको नब्बे डिग्री का कोण आ, ये नाइन्टी डिग्री का गिवन है, और रा सा कोण सा को आप नाप के इसमें लिखेंगे और कोण रा को भी आप इसमें नाप के लिखेंगे। तो कौन सा त्रिभुज बताया गया, ये बताया गया हमको है आ शा और रा। तो जैसे एक नब्बे का तो दूसरा नापने के लिए हम क्या करेंगे, देखिएगा ऐसे रख लीजिएगा यहाँ पर, ये हमने यहाँ रखा तो ये देखिएगा चालीस, ये जो सा आ रहा है वो 40 डिग्री का आ रहा है, तो इसमें आप यहाँ सा की जगह लिख दें 40। अब हमारे पास 40 और 90 130 हो गया, तो बचा हुआ एंगल हमारा ये होना चाहिए 50 का, क्योंकि हमें सम तो चाहिए 90 ही। इसी प्रकार से एक और है रा सा दा। अब देखो रा सा दा कौन सा, रा शा और दा, इनके कोणों को भी नाप करके नाप के इसमें लिखने हैं। आकृति में कौन सा त्रिभुज अधिक कोणीय त्रिभुज है? तीसरा अधिक कोणीय त्रिभुज कौन सा है? अधिक कोणीय त्रिभुज केवल एक ही है हमारा रा शा दा। इसको जब नापेंगे तो ये जो कोण निकलेगा जाकर के मोर देन 90, 90 अंश से अधिक है। तो रा सा दा जो त्रिभुज है वो हमारा अधिक कोणीय त्रिभुज है, इसमें जो पूछा गया है रा सा दा, त्रिभुज रा सा दा अधिक कोणीय त्रिभुज है। और अगला सवाल पूछा गया है कि आकृति में कौन सा त्रिभुज समबाहु त्रिभुज, यानी ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हों। तो तीनों भुजाएं बराबर वाला जो त्रिभुज है वो ये हमारा देखो 3 3 और 3 सेंटीमीटर वाला, यानी आ वा आ वा शा जो त्रिभुज है वो समबाहु त्रिभुज है। तो आप यहाँ लिख देंगे आ वा शा, त्रिभुज आ बा और शा। आकृति में कौन सा त्रिभुज समकोण है, यानी ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 डिग्री का हो। तो आपको देखो यहाँ दिखाई दे रहा है ये आ शा रा, आ सा रा, लेकिन हमें 90 यहाँ बीच में लेना, तो लिखो आप यहाँ से लिखो रा आ शा, जो कोण बताना होता है उसे बीच में लिखते हैं। तो हम लिखेंगे त्रिभुज रा आ शा, ये हमारा समकोण त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 अंश का हो वो समकोण त्रिभुज होता है। तो इस क्लास में हमने सीखा समकोण त्रिभुज, न्यूनकोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 अंश का हो समकोण, ऐसा त्रिभुज जिसके तीनों कोण 90 से कम हो न्यून कोण, ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 अंश से अधिक हो अधिक कोण त्रिभुज। ये तो भुजा कोणों के आधार पर तीन प्रकार के त्रिभुज हो गए। इसी प्रकार से भुजाओं के आधार पर भी तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हों, विषमबाहु त्रिभुज जिसकी एक भुजा भी आपस में बराबर ना हो, समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर हो। और हमने इसमें सीखा किसी त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। और हमने इसमें ये सीखा है कि त्रिभुज के किन्हीं दो भुजाओं का योगफल हमेशा तीसरी से बड़ा होता है। और ये सीखा है कि त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का अंतर तीसरे से हमेशा कम होता है। इतना हमने इसमें सीखा। इस क्लास में इतना ही। That's all. जय हिंद, जय भारत।